नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे प जानते हैं कि सदबाहर का पौधा की इस तरह से आपको लाप पोचा जा सकता है खुजिली यदि खुजिली है तो आपके लिए सदबाहर का पौधा वर्दान है खुजिली को दूर करने के लिए सदबाहर की पत्तियों को पीज कर प्रभाई जगह पर लगता है जिससे आप को बहुती जल्दी आरा मिल जाता है इस प्रकार को तीन में दो बार दो रहिए इसकीन समंदित समस्या है अगर आपको स्कीन समंदित कोई भी समस्या हो जैसे किल और मुहा से आदी तो आपको सदाबार की फूल का रस निकाल कर प्रभावित शेत्र पर लगाना चाहिए इससे आपको स्कीन समंदित समस्या है जल्दी ही दूर हो जाएगे और आपकी स्कीन पहली की तरह चमकने लगेगी बलड प्रिशर अगर आपका बलड प्रिशर कंट्रोल नहीं रहता है तो आपके लिए सदाबार का पवधा वर्दान है दरसल सदाबार के पौधे की जड़ में अलजलमिस से नामक एलकलाइस पाया जाता है जो की बलड प्रिशर को कंट्रोल करने में मदद करता है ऐसे मैं आपको सुबह सुबह सदाबार के पौधे की जड़ का चबाना चाहिए आपको सदाबार के राहिए